तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो आपने ओपन किया है क्योंकि यार आज के जो वीडियो है ना काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड इंफॉर्मेटिव टाइप का रहने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme C sixty seven versus Lava Blaze Pro five G device के बीच में डिटेल में कंपैरिजन, क्योंकि यार दोनों भी स्मार्टफोन फाइव जी कैटेगरी के स्मार्टफोन है, दोनों भी स्मार्टफोन अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के कैटेगरी में मिलते हैं। ऐसे में काफ़ी सारे लोग यार कंफ्यूज है कि हमारे लिए कौन सा स्मार्टफोन परफेक्ट रहने वाला है। तो चलिए डिटेल में कंपेरिजन करेंगे, जैसे कि camera test, display test, speed test एवं सब बात करेंगे रैम मैनेजमेंट, आपके लिए कौन सा फोन परफेक्ट रहने वाला है। सो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिए। सो चलिए friends, without wasting time let get started. तो दोस्तों ये है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड की कैटेगरी के सबसे best budget five G devices Realme C sixty seven five G versus Lava Blaze Pro five G. तो चलिए दोस्तों डिटेल में दोनों भी स्मार्टफोन के बीच में कंपैरिजन करेंगे। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन के कैमरा से। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में सेम कैमरा मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल का ए आई डुअल कैमरा मिल जाता है, प्लस प्लस टू मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिल जाता है। बाकी दोस्तों सेंसर के बारे में बात करेंगे तो कोई भी ज़्यादा खास यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। एंड इसके लिए दोस्तों बात करेंगे selfie camera. So selfie camera again दोनों भी स्मार्टफोन में 8 मेगापिक्सल का ए सेल्फी कैमरा मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन के कैमरा सैंपल्स के बारे में बात करेंगे। वैसे सेल्फी कैमरा दोनों भी स्मार्टफोन का काफी बेटर है, बट जो डायनेमिक रेंज है मुझे realme के फोन में थोड़ी सी बेटर टाइप की देखने को मिली है। एंड दोस्तों जो lava का फोन है उसमें देख सकते हैं थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पे रेडिश टोन मिल जाता है। कलर्स के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में देख सकते हैं एक्यूरेट कलर्स मिल जाते हैं, बट lava के फोन में थोड़ा सा यहाँ पे सैचुरेटेड टोन देखने को मिल जाएगा। वैसे अगेन lava के फोन में जो रियर कैमरा है, रियर कैमरा में जो डायनेमिक रेंज है वो भी थोड़ी सी कम देखने को मिल जाती है। पिक्सल क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो काफी बेटर पिक्सल क्वालिटी दोनों भी फोन में मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों lava के फोन में लो लाइट कंडीशन में काफी बेटर फोटोग्राफ्स देखने को मिल जाते हैं। एवं दोस्तों बात करेंगे जो पोर्ट्रेट शॉट है वो भी दोनों भी फोन में काफी बेटर मिल जाएंगे। वैसे फोटोज में जो कलर्स है realme के फोन में थोड़े से बेटर टाइप के देखने को मिल जाते हैं, बट थोड़े से एनहांस टाइप के देखने को मिल जाएंगे। वीडियोग्राफी के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में same to same video quality देखने को मिल जाएगी, लेकिन realme के फोन में ten eighty pixel at thirty F का सपोर्ट मिल जाता है, बट lava के फोन में टू के एट थर्टी एफ का सपोर्ट मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे स्टेबिलाईजेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है। दोनों भी स्मार्टफोन की डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में पॉलीकार्बोनेट मतलब कि प्लास्टिक बैग मिल जाता है मैट फिनिशिंग के साथ, तो डिजाइन दोनों भी स्मार्टफोन में सेम टू सेम मिल जाता है। दोनों भी स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट के मजेस वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे साइड की फ्रेम दोनों भी फोन में फ्लैट एजेस मतलब कि बॉक्सी टाइप का डिजाइन मिल जाता है। दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे राइट साइड के बारे में, तो दोनों भी फोन में यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर कीज है, पावर बटन है एंड दोनों भी फोन में देख सकते हैं साइड माउंट फिजिकल फिंगरप्रिंट का फीचर मिल जाता है।
लेफ्ट साइड के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे ट्रिपल सिम का स्लॉट दोनों भी फोन में देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद दोनों भी फोन के बॉटम साइड के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में सिंगल स्टेरियो स्पीकर मिल जाता है, प्राइमरी माइक्रोफोन है, चार्जिंग पोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक मिल जाता है। टॉप साइड के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में दे सकते हैं सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन का माइक मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में दे सकते हैं फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले मिल जाता है पंचोल के साथ, I P S L C D का पैनल दोनों भी फोन में मिल जाता है। रिफ्रेश रेट के बारे में बात करेंगे, वैसे दोनों भी फोन में दे सकते हैं 120 हर्ट्ज का स्मूथ एडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिल जाता है। एंड इसके बाद यूट्यूब एचडीआर कंटेंट सपोर्ट के बारे में बात करेंगे, वैसे दोनों भी फोन में 2K video HDR का सपोर्ट मिल जाता है। मतलब कि दोनों भी फोन में दे सकते हैं यूट्यूब में हमको यहाँ पे 1440 पिक्सल रेजोल्यूशन का सपोर्ट मिल जाता है। एंड इसके बाद डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो अगेन यहाँ पे सेम पॉइंट है, दोनों भी फोन में सेम टू सेम यहाँ पे I P S L C D का पैनल मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा ब्राइटर डिस्प्ले मुझे यहाँ पे realme का लगता है। सो इंडोर प्लस आउटडोर में जो डिस्प्ले की विजिबिलिटी है आपको realme के फोन में थोड़ी सी बेटर मिल जाएगी। इसके बाद जो कलर्स है दोनों भी फोन में सेम टू सेम कलर्स देखने को मिल जाएंगे। सो डिस्प्ले में कोई भी शिकायत आपको दोनों भी फोन में देखने को नहीं मिलेगी। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन के प्रोसेसर एंड परफॉर्मेंस के बारे में। सो Realme C67 में देख सकते हैं लेटेस्ट यहाँ पे डायमेंसिटी 6100 प्लस का 5G processor मिल जाता है। वही lava के फोन में देख सकते हैं डायमेंसिटी 6020 का 5G processor मिल जाता है। एंड इसके बाद दोनों भी फोन के अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में बात करेंगे तो लगभग देख सकते हैं दोनों भी फोन में 4 लाख से भी ज्यादा स्कोर निकल के आ जाता है। Battery capacity and fast charging के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में 33 वाट की सुपर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों बहुत हो गया फिजिकल कंपैरिजन। अब दोस्तों एक्चुअल में दोनों भी फोन के बीच में फाइट लगाने वाले हैं, मतलब कि स्पीड टेस्टिंग करने वाले हैं। तो स्पीड टेस्टिंग की शुरुआत करेंगे सबसे पहले रिबूट टेस्टिंग से। तो, तो चलिए दोनों भी फोन को क्या करेंगे, सेम टाइमिंग पे रिबूट करेंगे। एंड डिवाइस रिबूट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो हम क्या करेंगे, वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा फोन सबसे पहले यहाँ पे रिबूट हो जाता है। सो यहाँ पे सबसे पहले lava का यहाँ पे ब्रांड लोगो, मतलब कि जो बूटिंग लोगो है वो यहाँ पे आ चुका है, उसके बाद realme का आ चुका है। सो यहाँ पे सबसे पहले Lava Blaze Pro 5G device सबसे पहले रिबूट हो चुका है। एंड इसलिए रिबूट हो चुका है क्योंकि इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाता है। उसके बाद क्विकली यहाँ पे देख सकते हैं realme का भी फोन रिबूट हो चुका है। तो इस टाइप का स्पीड आपको दोनों भी फोन में देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, दोनों भी फोन में वीडियो को रेंडर करके देखेंगे, मतलब कि वीडियो को एक्सपोर्ट करके देखेंगे, देखते हैं कि कौन सा फोन में आपको बेटर एडिटिंग का एक्सपीरियंस मिल जाएगा। सो दोनों भी फोन में मैंने सेम यहाँ पे काइनमास्टर का वर्जन इंस्टॉल किया है। दोनों भी फोन में सेम वीडियो का लेंथ रखा है, वीडियो का जो आउटपुट है दोनों भी फोन में सेम टू सेम मैंने सेट किया है। तो चलिए दोनों भी फोन में सेम टाइमिंग पे वीडियो को एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। सो वीडियो एक्सपोर्ट करने के बाद यहाँ पे जो स्पीड है मुझे realme के फोन में थोड़ी सी बेटर देखने को मिलती है, क्योंकि यार वैसे भी इसमें आपको डायमेंसिटी 6100 का प्रोसेसर मिल जाता है जो कि यार लेटेस्ट प्रोसेसर है। सो फाइनली यहाँ पे सबसे पहले वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है Realme C67 5G device में। एंड इसके कुछ टाइम बाद में देख सकते हैं lava के फोन में भी देख सकते हैं वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। सो अगर आपको वीडियो एडिटिंग करने के लिए फोन चाहिए तो आप यहाँ पे realme का फोन वीडियो एडिटिंग करने के लिए ले सकते हैं। चलिए दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, दोनों भी फोन में यहाँ पे स्पीड टेस्टिंग को चेक करेंगे, मतलब कि एप्लीकेशन लॉन्चिंग स्पीड को टेस्ट करेंगे।
सो, दोनों भी फ़ोन में मैंने सेम टू सेम यहाँ पे वाईफाई का इंटरनेट सेट करके रखा है। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करेंगे गैलरी एप्लीकेशन से। तो यहाँ पे जो गैलरी का एप्लीकेशन है lava के फ़ोन में सबसे पहले लॉन्च हो गया था। इसके बाद दोस्तों ट्राई करेंगे कैमरा एप्लीकेशन। सो अगेन यहाँ पे कैमरा एप्लीकेशन lava के फ़ोन में सबसे पहले लॉन्च हो गया था। इसके बाद दोस्तों ट्राई करेंगे इंस्टाग्राम। सो अगेन यहाँ पे इंस्टाग्राम दोनों भी फ़ोन में सेम टाइमिंग पे लॉन्च हो चुका है। इसके बाद दोस्तों ट्राई करेंगे यहाँ पे फेसबुक। सो अगेन यहाँ पे फेसबुक मुझे लगता है कि realme के फ़ोन में काफ़ी क्विकली लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे ट्विटर। सो ट्विटर वैसे दोनों भी फ़ोन में लॉन्च हो चुका है, बट इंटरनेट की वजह से यहाँ पे realme के फ़ोन में थोड़ा सा लेट यहाँ पे रिस्पॉन्ड हो रहा है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे डिज्नी प्लस हॉटस्टार। तो यहाँ पे डिज्नी का जो एप्लीकेशन है lava के फ़ोन में सबसे पहले लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे फ्लिपकार्ट। सो अगेन यहाँ पे फ्लिपकार्ट का जो एप्लीकेशन है lava के फ़ोन में लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे अमेजॉन। सो अमेजॉन का जो एप्लीकेशन है दोनों भी फ़ोन में सेम टाइमिंग पे लॉन्च हो चुका है। इसके बाद दोस्तों ट्राई करेंगे गूगल का Chrome browser. So Chrome browser open करने के बाद यहाँ पे दोनों भी फ़ोन में यार सेम टाइमिंग पे लॉन्च हो चुका है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे यूट्यूब का एप्लीकेशन। सो यहाँ पे जो यूट्यूब का एप्लीकेशन है दोनों भी फ़ोन में सेम टाइमिंग पे लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद जो प्ले स्टोर है हल्का सा यहाँ पे realme के फ़ोन में सबसे पहले लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद एक गेम को लॉन्च करेंगे जो कि है हिल क्लाइम्ब रेसिंग। सो देखते हैं कि कौन से फ़ोन में सबसे क्विकली गेम लॉन्च हो जाता है। So Lava Blaze Pro 5G DS में काफ़ी क्विकली यहाँ पे गेम लॉन्च हो गया था। तो दोस्तों स्पीड एंड परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। वैसे दोनों भी फ़ोन में आपको काफ़ी बेटर स्पीड एंड परफॉर्मेंस मिल जाएगा। lava के फ़ोन में हमको यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिल जाता है, जिसके वजह से आपको जो प्री लोडिंग का स्पीड है, लॉन्चिंग का स्पीड है, वो थोड़ा सा बेटर मिल जाता है। चलिए दोस्तों दोनों भी फ़ोन में क्या करेंगे, रैम मैनेजमेंट को चेक करेंगे, देखते हैं कि कौन से फ़ोन में बेटर रैम मैनेजमेंट मिल जाता है। वैसे दोनों भी फ़ोन के बैकग्राउंड में मैंने same amount of applications open करके रखे हैं एंड कुछ एप्लीकेशंस में मैंने प्रोफाइल पेजेस का जो सोशल मीडिया के पेजेस है उनको ओपन करके रखा है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा फ़ोन बार बार यहाँ पे प्रीलोड करता है। सो चलिए गैलरी को ओपन करके देखते हैं। सो गैलरी दोनों भी फ़ोन में यहाँ पे प्रीलोड के इशू देखने को नहीं मिला है। कैमरा के बारे में बात करेंगे सो कैमरा में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंस्टाग्राम के बारे में बात करेंगे सो lava के फ़ोन में हल्का सा यहाँ पे प्रीलोड हो चुका है। फेसबुक अगेन यहाँ पे lava के फ़ोन में प्रीलोड हो चुका है। ट्विटर के बारे में बात करेंगे, वैसे दोनों भी फ़ोन में कोई भी ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिला है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार दोनों भी फ़ोन में देख सकते हैं फिर से यहाँ पे प्रीलोड हो चुका है। इसके बाद ट्राई करेंगे फ्लिपकार्ट। सो फ्लिपकार्ट दोनों भी फ़ोन में यहाँ पे प्रीलोड हो चुका है। एंड अमेजोन के बारे में बात करेंगे, वैसे अमेजोन दोनों भी फ़ोन में देख सकते हैं प्रीलोड हो चुका है। एंड गूगल क्रोम के बारे में बात करेंगे तो realme के फ़ोन में हल्का सा यहाँ पे प्रीलोड हो चुका है। एंड इसके बाद यूट्यूब को ओपन करके देखेंगे सो दोनों भी फ़ोन यहाँ पे भूल चुके हैं मैंने क्या ओपन करके रखा था, क्योंकि यूट्यूब पर मैंने खुद का चैनल ओपन करके रखा था। प्ले स्टोर में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली है। एंड इसके बाद गेम को लॉन्च करके देखेंगे सो यहाँ पे देख सकते हैं lava का फ़ोन पूरा का पूरा यहाँ पे प्रीलोड हो चुका है, बट realme का फ़ोन यहाँ पे प्रीलोड नहीं हो चुका। सो फ्रेंड्स वैसे देखा जाए तो रैम मैनेजमेंट दोनों भी फ़ोन में ठीक ठाक ही देखने को मिल जाएगा। ज़्यादा कुछ खास बड़ा डिफरेंस तो मुझे देखने को नहीं मिला है, बस यहाँ पे उन्नीस बीस का डिफरेंस देखने को मिला है। वैसे दोनों भी फ़ोन में हमको डायनेमिक रैम का सपोर्ट मिल जाता है, सो अगर आपको रैम को इंक्रीज करना है सो रैम को इंक्रीज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स दोनों फ़ोन में से आपको कौन सा फ़ोन सबसे बेटर लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं, क्योंकि दोनों भी फ़ोन यहाँ पे अंडर फिफ्टीन थाउजेंड की कैटेगरी में मिल जाते हैं।
So friends I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.